तुलसी की पूजा तीन महिलाओं को कभी भी नहीं करनी चाहिए इन तीन महिलाओं को तुलसी के आसपास भी नहीं भटकना चाहिए वरना भयंकर पाप लगता है साथ ही हम आपको बताएंगे कि मासिक धर्म के दोरान आपको तुलसी की पूजा किस तरह करनी चाहिए और इसी के साथ हम जानेंगे कि कैसी तुलसी आपको घर में नहीं लगानी है सभी देवी देवताओं की कृपा हमेशा ऐसे घर पर बनी रहती है जहां पर तुलसी का पौधा होता है गुरूर पुरान में तुलसी माता का उल्लेक विस्तार पुर्वक बताया गया है हिंदु धर्म में वो घर ही क्या जिस घर में तुलसी का पौधा ना हो नियमित रूप से हर रोज तुलसी के दर्शन करने से व्यक्ति को बड़ी से बड़ी काम्याबी प्राप्त हो जाती है तुलसी का पत्ता खाने से कई हजार गुना व्यक्ति पर साकारात्मक्ता का संचार होता है तुलसी माता ने ऐसा वर्दान दिया था कि जो व्यक्ति अपने घर पर श्रधा पुर्वक मेरी आराधना करेगा वो कभी दुखी नहीं रहेगा और घर में बुरी शक्ती का साया कभी वास नहीं कर पाएगा इसी के साथ ही क्या आप जानते हैं चाहे मर जाना लेकिन भूल कर भी ऐसी तुलसी कभी घर में मत लगाना पूरा घर बरबाद हो जाता है माता तुलसी क्रोधित हो जाती है दोस्तो कभी भी गंदी मिट्टी में तुलसी का पौधा मत लगाना इससे नाकारात्मकुज्या का स अगर आपकी तुल्सी सूख गई है तो इससे ये पता चलता है कि आने वाले समय में आपका बहुत बुरा समय आसकता है शास्त्रों में बताये जाता है कि सूखी तुल्सी घर में लगाने पर मा तुल्सी का अपमान माना gaya है ऐसे घर से हमेशा हमेशा के लिए तुलसी माता क्रोधित रहती है तुलसी के पौधे में नियमित साफ सफाई करना चाहिए सूखे हुए पत्ते को इधर उधर नहीं फैकना चाहिए मिट्टी में या गंगा में विसर्जित कर देना चाहिए तुलसी के पौधे में जल देते स पैरों में चपल नहीं होना चाहिए और वो जलाब के पैरों में नहीं गिलना चाहिए इस से धनहानी का खत्रा बना रहता है और व्यक्ति को पाप लगता है तुलसी माता के नियमित दर्शन करने से व्यक्ति को सुर्ग की प्राप्ति होती है और साकारात्मक्ता का संचार दोस्तों तुलसी का पौधा हमेशा घर के बीचों बीच में लगाना बहुत ही शुब और मंगल कारी माना गया है। या गंगा में विसर्जित कर सकते हैं। इससे तुलसी का पौधा अपवित्र हो जाता है और घर में भयंकर गरीबी का वास होता है। दोस्तों तुलसी में कभी भी शिवलिंग को नहीं रखना चाहिए। चली अब जानते हैं कि तुलसी की पूझा किन तीन महिलाओं को कभी भी नहीं करनी चाहिए। दोस्तों नमबर एक सबसे जादा जो महिलाओं सवाल पूझती है वो ये है कि क्या मासिक धर्म के दोरान तुलसी की पूझा की जा सकती है। क्या महिलाओं तुलसी को मासिक धर्म के दोरान जल चड़ा सकती है या नहीं तो चली इसके बारे में जानते हैं। इसलिए आपको मासिक धर्म के दोरान तुलसी को जल वे तुलसी पूझा वे तुलसी वरत नहीं करना चाहिए। और साथ जन्मों तक का साथ मिल जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं अगर आपने हिंदूरीती रिवाजों के साथ साथ पेरे नहीं लिये हैं तो आप पवित्र तुलसी के पौधे के आसपास भी गलती से भी न चाएं इस अवस्था में आप तुलसी पूझा नहीं कर सकते ऐसे में आप दूर रहें बगयर साथ पेरे लिए कोई भी महिला तुलसी पूझा नहीं कर सकती शास्तरों में इस बात की कतई मना ही है अगर आपने court marriage भी की है तो फिर भी आप तुलसी पूजा करने में सक्षम नहीं है पहले आप साथ पेरे लें तभी आप तुलसी पूजा कर सकते हैं साथ पेरे लेने के बाद आप किसी भी धार में कार्या में भी शामिल हो सकते हैं अगर आप शास्तरों के विरुद ऐसा करते हैं तो आप पाप के भागिदार बन सकते हैं माता तुलसी आपसे नाराज हो सकती है दोस्तो भले ही कुवारी करन्या तुलसी पूजा कर सकती है लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं शादी शुदा महिलाओं की अगर आपने हिंदू रिती रिवाजों के साथ साथ पेरे नहीं लिये हैं तो कोई भी विवाहित स्त्री तुलसी पूजा नहीं कर सकती नमबर तीन चरित्रहीन व्यक्ति व्यमन में गंदे विचार एक दुष्ट व्यक्ति तुलसी के इस पवित्र पौधे से हमेशा दूर रहे ऐसे व्यक्ति की पूजा कभी स्विकार नहीं करती है मा तुलसी अगर हम शास्तरों की माने तो अगर आपके मन में गलत विचार आते हैं और आप दूसरों के प्रती गलत भावना अपने मन में रखते हैं तो आप तुलसी पूजा या तुलसी विवा कभी भी नहीं कर सकते ऐसे व्यक्ति से हमेशा क्रोधित रहती है मा तुलसी और उनकी पूजा भी कभी स्विकार नहीं करती अगर आपका मन सच्चा है तभी ही माता तुलसी आपकी पूजा स्विकार करेंगी चलिए अब आपको तुलसी का एक विशेश उपयोग बताते है जो कि ना सिर्फ आपकी किसमत चमका सकता है बल्कि कई सारे दुखों का भी नाश करता है ये उपय आपके घर से नाकारात्मक उजा को खत्म करने में बहुत ही कारगर साबित होगा एक पीतल के लोटे में पानी भर ले अब उसमें आप चार या पांच पते तुलसी डालने अब तुलसी पती डालने के बाद इस लोटे को एक दिन के लिए रखना है कम से कम 24 गंटे के लिए इसे रख दीजिए 24 गंटे के बाद उस पानी से आपको घर के मुख्य द्वार के ऊपर छीटे देने हैं और फिर घर में सभी जगा पर आपको इस पानी से छीटे देने हैं उसके बाद जो पानी अगर बच जाए तो उसे कहीं पर भी पेड या पौधे की जड़ में आप डाल दीजिए चलिए अब आपको बताते हैं कुछ ऐसी चीजों के बारे में जो आपको तुलसी के पास नहीं रखने चाहिए दोस्तों अगर ये चीज़े तुलसी के पास है तो तुरंत वहां से हटा दे तुलसी के पौधे के पास जाड़ू या जूता चपल नहीं होना चाहिए बहुत से लोग तुलसी के पौधे के साथ दूसरे फूल पतियों के पौधे लगा देते हैं जो ठीक नहीं है तुलसी जिस गमले में लगाते हैं उसमें कोई अन्या पौधा लगाना ठीक नहीं होता इस से तुलसी का विकास समुचित नहीं हो पाता और वो सूखने लग जाती है जल में दूद मिलाकर तुलसी को जल देने से तुलसी सुष्ट और हरी भरी रहती है लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि केवल एक दो बूंद ही दूद की मिलाईए इससे जादा नहीं वरना अगर आप जादा दूद मिला देंगे तो तुलसी खराब हो सकती है तो दोस्ता आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंस में जरूर बता इ apr करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अप़ी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले जल्म लाकात होगी अगले वीडियो झाल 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 झाल